propertylenden.com channel पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अपकमिंग affordable housing projects के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जो आने वाले महीनों में affordable housing projects आने वाले हैं, आज के वीडियो में हम उस पर डिस्कशन करेंगे। इससे पहले भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं affordable housing projects को लेकर, जो अपकमिंग affordable housing projects आने थे। आपने वीडियो पसंद किया, उसमें मैंने जो प्रोजेक्ट्स अभी लाइव चल रहे हैं उनके बारे में बताया था। आज के वीडियो में बिल्कुल नए affordable housing projects के बारे में बताऊंगा। आप यूट्यूब पे कहीं चेक कर लेना कि शायद वो अभी तक कहीं आपको देखने को नहीं मिलेंगे कि कहां कहां पर कौन-कौन से affordable housing projects आने वाले हैं। शुरुआत मैं करता हूं सेक्टर 79 से। आपको याद होगा मार्च या अप्रैल के महीने में True Habitat के नाम से एक affordable housing project आया था सेक्टर 79 gurgaon में। यही बिल्डर दोबारा से एक बार फिर affordable housing project लेकर आने वाला है सेक्टर 79 में ही। ये जो सेक्टर 79 में इनका पहला affordable housing project आया था उसके पास में ये प्रोजेक्ट आएगा और लगभग 5 एकड़ लैंड पे ये प्रोजेक्ट होगा। आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज और बताना चाहता हूं, हम आज के वीडियो में जो अपकमिंग affordable housing projects है उनके बारे में ही डिस्कस करेंगे। उन प्रोजेक्ट्स को लाने वाले बिल्डर कैसे हैं, उनका बैकग्राउंड कैसा है, लोकेशन कैसी है, इस पे हम डिस्कशन नहीं करेंगे। जब ये प्रोजेक्ट्स लॉन्च होने वाले होंगे तब हम इन प्रोजेक्ट्स पे डिटेल में बात कर लेंगे, लोकेशन पर आपको ले जाएंगे और बिल्डर्स कैसे हैं, क्या प्रॉज है, क्या कॉन्स हैं, क्या उनका एक्सपीरियंस है, तब वो उस पर डिस्कशन हो जाएगा। आज के वीडियो का पर्पस यही है कि आपको सिर्फ इतना बताया जाए कि आने वाले दिनों में अफोर्डेबल आ रहे हैं, अभी और आएंगे, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब हम दूसरे अफोर्डेबल पे बढ़ लेते हैं। दूसरा जो है, नाम काफी बदनाम है, बट क्या करें, नाम बदनाम है तो क्या हुआ, जो चीज लेके आ रहा है वो तो बतानी पड़ेगी ना, वो ना आपके हाथ में ना मेरे हाथ में है। तो वो बिल्डर का नाम है माहिरा। आपको पता है पिछले दिनों माहिरा के जो कांड रहे हैं, ब्लैक लिस्ट हुआ, फिर उसके बाद गवर्नमेंट ने उसको रेनस्टेट कर दिया, ब्लैक लिस्ट से बाहर कर दिया। अभी काम शुरू ही नहीं हुआ उसके पुराने प्रोजेक्ट्स पे, बट बिल्डर के हौसले देखिए। आपके लिए मैं तो कहता हूँ ये पॉजिटिव ही चीज है। अगर बिल्डर नया प्रोजेक्ट लेके आ रहा है तो इसका मतलब उसके पास फाइनेंशियली कहीं ना कहीं कुछ फंडिंग है। माहिरा जो बिल्डर है सेक्टर 88B में प्रोजेक्ट लेके आ रहा है। लोकेशन बहुत अच्छी होगी। मैंने पहले कहा था कि मैं लोकेशन पे डिस्कस नहीं करूंगा, बट इस बिल्डर की जो लोकेशन होगी अफोर्डेबल की बहुत अच्छी होगी, इसलिए मुझे उस पर दो लाइन बोलनी पड़ेंगी। यहाँ आप लोगों का टेस्ट होगा कि लोकेशन को देख के जाएंगे आप या बिल्डर को देख के नहीं जाएंगे। ये जो प्रोजेक्ट लॉन्च होगा ये तब पता लग जाएगा कौन लोकेशन को प्रेफरेंस देगा, कौन बिल्डर को प्रेफरेंस देगा। बट जिन लोगों ने पहले माहिरा में इन्वेस्ट किया था, थोड़ा परेशान है, वहाँ काम शुरू नहीं हुआ, उनके लिए मैं ये पॉजिटिव ही कहूँगा, इसमें मुझे नेगेटिव कुछ नहीं लगता। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर माहिरा बिल्डर नया प्रोजेक्ट लेकर आ रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं फाइनेंशियली उसके पास कुछ अच्छा फंडिंग है या कुछ उसके बैकग्राउंड ठीक ठाक है, तभी वो नया प्रोजेक्ट लाने की हिम्मत दिखा रहा है। अगर उसके पास फंडिंग ना होती या उसको कहीं से कोई बैकअप ना होता तो नया प्रोजेक्ट शायद वो नहीं लेके आता। नया प्रोजेक्ट लाने का मतलब है अपने वो पुराने प्रोजेक्ट भी कंप्लीट करेगा। डिले बेशक हो जाए, लेकिन नया प्रोजेक्ट अगर लेके आ रहा है तो नए प्रोजेक्ट में लोग तभी जाएंगे तब वो अपना पुराना ढंग से क्लियर कर देगा। तो आप जो निवेश कर चुके हैं, इन्वेस्ट कर चुके हैं माहिरा के पुराने प्रोजेक्ट्स में, वो इस चीज़ को पॉजिटिव वे में लें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। नेगेटिव में भी ले सकते हैं, बट नेगेटिव में लेने से आपको कुछ मिलेगा नहीं। पॉजिटिव रहेंगे तो पॉजिटिविटी बनी रहेगी और पॉजिटिविटी बनी रहेगी तो शायद आपका फ्लैट मिल जाएगा आपको। अब हम तीसरे प्रोजेक्ट पे चलते हैं। इस प्रोजेक्ट की जितनी पिछले एक साल छः महीने से चर्चा है, 2022 में इस अफोर्डेबल की अगर सबसे ज़्यादा चर्चा हुई है तो ये कोई दो राय नहीं होगी, ये कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। मैं मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि जनवरी से हम भी कई बार सुन चुके हैं ये प्रोजेक्ट आ रहा है, ये प्रोजेक्ट आ रहा है, और मैं भी कई बार बोल चुका हूँ, बट अभी तक कुछ क्लैरिटी नहीं है ये प्रोजेक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा। लेकिन इसका जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है, मैं MRG की बात कर रहा हूँ, mrg 90 का जो एग्जिस्टिंग अफोर्डेबल का प्रोजेक्ट है उसी में MRG extension, उसी में mrg 90 extension affordable आएगा और वो अफोर्डेबल करीब पाँच एकड़ का होगा। और, और वो जो mrg 90 जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं, ये उससे अलग होगा। जो एग्जिस्टिंग है उसका ये एक्सटेंशन है। तो अब तक हमने तीन प्रोजेक्ट्स पे बात कर ली है, true Habitat, Mahira, MRG। अब हम बात कर लेते हैं चौथे प्रोजेक्ट की। चौथा जो प्रोजेक्ट है वो gls का है, gls बिल्डर का है, और ये सेक्टर 106 में प्रोजेक्ट आ रहा है। द्वारका एक्सप्रेसवे पे बड़ी अफोर्डेबल को लेकर डिमांड है। पहले तो यशिका का जब आया था पिछले दिनों, लोगों को बिल्डर पे थोड़ा शक था, आसपास किसी ने शमशान घाट बता दिया, किसी ने कुछ बता दिया, तो लोगों ने इस पे ज्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई, ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाया। बट जैसे वो क्लोज हुआ उसके बाद लोगों के काफी फोन आए, बट लेकिन Real Estate हो चाहे शेयर मार्केट हो, सारा खेल टाइमिंग का है। टाइमिंग जा चुकी थी, आप नहीं भर पाए इस बार। इसलिए मैं पहले से ही आपको ये चार पांच प्रोजेक्ट बता रहा हूं ताकि आप अपडेट रहें और लगातार वीडियो देखते रहें, चैनल से जुड़े रहें। जब भी कोई नया अपडेट आएगा किसी अफोर्डेबल को लेके, डेट पास आने वाली होगी लॉन्च होने की, आपको हम सबसे पहले कोशिश करेंगे एक वीडियो बना के दें, लोकेशन भी दिखाएं, बिल्डर के बारे में भी बताएं। तो gls का जो प्रोजेक्ट है 106 में आएगा द्वारका एक्सप्रेसवे पे, पाँच छह एकड़ में ये प्रोजेक्ट होगा। पांचवा एक और अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट है Pyramid Nest का, सेक्टर 85 न्यू gurgaon की तरफ ही आएगा, 9 एकड़ में ये प्रोजेक्ट होगा। तो इस पे भी आप अपना थोड़ा इंटरेस्ट बना के रखें, तो इस पे भी आप थोड़ा नजर रखें।
जब ये प्रोजेक्ट लॉन्च होगा तो आप इसमें अप्लाई करें, वो देख लें आपको क्या ठीक लगता है, आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। मेरा काम आपको पहले से अपडेट करना था कि आपको बता दूं आने वाले टाइम में कौन कौन से अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं जो आने वाले हैं, क्योंकि इससे पहले आपने कई बार सुना भी होगा अफोर्डेबल खत्म होने वाले हैं या अफोर्डेबल बहुत लास्ट है तो जल्दी से अप्लाई कर लीजिए। मुझे लगा मेरे पास एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन है तो मैं वो आपके साथ शेयर कर लूँ। जाने से पहले मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, अफोर्डेबल को लेकर अभी भी बहुत सारे लोगों में कंफ्यूजन है, आप उस कंफ्यूजन को दूर कर लें। इस चैनल पे चार वीडियो बने हुए हैं अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी को लेकर, उसमें आपके सारे जो डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। आप किसी को भी फोन करने से पहले, किसी भी और चैनल पे जाने से पहले, आप जाने के लिए इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र हैं, किसी और चैनल को देखें। अब वो चार वीडियो देख लें, चार वीडियो देख लेंगे, मुझे नहीं लगता कि आपका कोई डाउट बचेगा। हाँ, एक दो सवाल जो ऐड हुए हैं वो चार वीडियो में नहीं मिलेंगे, वो मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूँ। एक नया सवाल जो ऐड हुआ है वो ये हुआ है कि जी मैंने अफोर्डेबल तो ले लिया था, मेरा निकल भी गया, अभी मेरा बीबीए नहीं हुआ है, बिल्डर बायर एग्रीमेंट नहीं हुआ है, तो क्या मैं उसको सरेंडर करके किसी दूसरे में अप्लाई कर दूं? ऐसा नहीं कर सकते। अफोर्डेबल पॉलिसी कहती है आप अफोर्डेबल का सिर्फ एक बार लाभ उठा सकते हैं। आपका पैन कार्ड, आपका आधार कार्ड जमा हो चुका है, गवर्नमेंट के पास लिस्ट बन चुकी है कि आपको एक बार अफोर्डेबल अलॉट किया जा चुका है। उसके बाद ये आपकी सिरदर्दी है, आप उसको रखना चाहे ना रखना चाहे, आप नहीं रखना चाहते तो आप उसको सरेंडर कर दें, बट आप दोबारा एंटाइटल नहीं है अफोर्डेबल के लिए। आपके घर में बच्चे हैं, रिलेटिव हैं जो 18 साल से ज्यादा के, आप उनके नाम पे अप्लाई कर सकते हैं, ये एक रास्ता है। फिर एक सवाल साथ में ये जोड़ देते हैं जब इस तरह का कोई फोन करता है कि मेरे नाम से निकला था वो, क्या मैं अपने वाइफ के नाम से भर दूं, वो तो प्रायोरिटी फोर में शायद आ जाए। नहीं, हस्बैंड वाइफ, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं, एक एंटिटी माना जाता है हस्बैंड और वाइफ को, तो एक जने का निकल आएगा तो दूसरा जना अप्लाई नहीं कर सकता। दूसरा सवाल इसमें एक और है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, कि जिसकी प्रॉपर्टी दिल्ली, गुड़गांव, हरियाणा के बाकी शहरों में और चंडीगढ़ में है, लाइसेंस कॉलोनी में या हुडा कॉलोनी में, हुडा के सेक्टर्स में, वो प्रायोरिटी फोर में आएगा। बट लोगों में ये कंफ्यूजन है कि वो दिल्ली को माने या एनसीआर को माने, तो वो क्लैरिटी मैं आपको दे देता हूं। ये दो चीजें हैं, एक एनसीटी है, एक एनसीआर है। एनसीटी का मतलब है नेशनल कैपिटल टेरिटरी, मतलब जो दिल्ली गवर्नमेंट है, दिल्ली जो सरकार है, दिल्ली का जो क्षेत्रफल है, उसके अंदर कोई प्रॉपर्टी आपकी लाइसेंस कॉलोनी में या डीडीए में है, तब आपको प्रायोरिटी फोर में काउंट किया जाएगा। लेकिन जो एनसीआर है वो एनसीटी से काफी बड़ा है। एनसीआर में आपका दिल्ली, दिल्ली के आसपास के शहर जैसे फरीदाबाद, गुड़गांव, गाजियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ये सारे आ जाते हैं, इवन बहादुरगढ़ भी।
तो पॉलिसी ये कहती है कि दिल्ली एनसीटी जो है और जो हरियाणा है और जो चंडीगढ़ है, वहां पर आपकी प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए। अगर प्रॉपर्टी है तो प्रायोरिटी फोर में काउंट होंगे। आपकी कोई प्रॉपर्टी गाजियाबाद में है, नोएडा में है, ग्रेटर नोएडा में है, तब भी आप जो है प्रायोरिटी थ्री माने जाएंगे, क्योंकि आप एनसीआर में है ना कि एनसीटी में है। समझ गए दोस्तों? बट आपकी gurgaon में या फरीदाबाद में है कोई प्रॉपर्टी या कोई प्लॉट है, कोई लाइसेंस कॉलोनी में कोई प्लॉट है या कोई फ्लैट है, बिल्डर का कोई फ्लैट है, तब आप प्रायोरिटी फोर में आएंगे। जो gurgaon है और फरीदाबाद है दोनों हरियाणा का हिस्सा है। एक सवाल और आता है कि जी जी मेरी डीडीए में शॉप है या मेरी कोई कमर्शियल शॉप है, हुडा के सेक्टर में कोई शॉप है, तो मैं प्रायोरिटी थ्री में आऊंगा या फोर में आऊंगा? आप प्रायोरिटी थ्री में आएंगे। यहाँ रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट की बात हुई है, ना कि कमर्शियल की। कमर्शियल जो होता है आपके काम धंधे के लिए होता है, रहने के लिए नहीं होता आपको, इसलिए आपको प्रायोरिटी थ्री में काउंट किया जाएगा। बेशक आपके पास कमर्शियल प्रॉपर्टी है, हुडा के सेक्टर में है या किसी लाइसेंस बिल्डर की कॉलोनी में है, टाउनशिप में है। तो ये कुछ डाउट्स थे, वो मैंने आज के वीडियो में आपको साथ में क्लियर कर दिए हैं। आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ठीक ही लगा होगा। वीडियो ठीक लगा है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इनमें से पता नहीं कब कौन सा प्रोजेक्ट अफोर्डेबल आ जाएगा और मैं उसके बारे में वीडियो बना दूंगा। आप चैनल से जुड़े नहीं रहेंगे तो आपको स्किप कर जाएंगे, आपको पता नहीं लगेगा, फिर बाद में आप फोन करेंगे कि मुझे तो पता नहीं लगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, आप अपडेट रहेंगे। और हाँ, सिर्फ अफोर्डेबल ही क्यों, लग्जरी सेगमेंट में भी अपकमिंग जो प्रोजेक्ट्स होंगे उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और उसके अलावा इन्वेस्टमेंट के और कोई ऑप्शन होंगे दिल्ली में, एनसीआर में, गाजियाबाद में, नोएडा में, ग्रेटर नोएडा में, आपका करनाल में, सोनीपत में, सब जगह के बारे में अच्छी अपॉर्चुनिटीज होंगी, आपको हम उसके बारे में जरूर अपडेट करते रहेंगे। ये चैनल सिर्फ gurgaon तक सीमित नहीं है, तो gurgaon के आसपास के जो स्टेट हैं, जो सिटीज़ हैं, वहाँ के लोग भी इस चैनल से जुड़ सकते हैं। उनके शहरों के बारे में भी हम अपडेट देते रहेंगे, प्रॉपर्टी के बारे में बताते रहेंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, अब हम वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। हम फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।